आखिरकार RCB जीत गई। RCB के फाइनल जीत के साथ 16 साल का सपना हुआ सच। वीमेन प्रीमियर लीग में RCB की शानदार जीत, एक तरफा मुकाबला कर लिया स्मृति की टीम ने अपना। कोहली भी हो गए फैन, दे दी मंधाना को बधाई। RCB के लिए नंबर 18 हो गया यादगार। जीते डब्ल्यूपीएल, अब आईपीएल की है बारी। 2024 RCB के लिए होगा सुपर लकी, एक खिताब आया, अब दूजे की है बारी।
इस समय सब बोल रहे हैं एक ही बात, क्या फर्क पड़ता है औरत हो या मर्द। RCB जीत लाई है प्रीमियर लीग का खिताब, यही है सबसे बड़ी बात। जो छोरे नहीं कर सके वो छोरियों ने कर दिया। जी हाँ, कल रात कुछ ऐसा घटा दिल्ली में जिसे RCB के फैंस सालों रखेंगे याद। शाम साढ़े सात बजे दिल्ली और बेंगलुरु के बीच मैच शुरू हुआ। ये मुकाबला था वीमेन प्रीमियर लीग का फाइनल मुकाबला। आमने सामने थे दिल्ली और बेंगलुरु के धुरंधर खिलाड़ी। टॉस का बोझ बनी दिल्ली की टीम। पहले बल्लेबाजी चुनकर मैदान पर उतर आई दिल्ली की खिलाड़ी। शानदार खेल दिखाया शेफाली वर्मा ने। चौसठ रन और नॉट आउट तक टीम का स्कोर पहुंचा चुकी थी। फिर आया ट्विस्ट, जिसमें दिल्ली की महिला धुरंधर ऐसी फंसी कि ट्रॉफी ही गंवा बैठी। कप्तान लेनिंग के साथ शेफाली मैदान पर थी। चौवालीस के निजी स्कोर पर शेफाली आउट हुए, जिसके बाद तो विकेटों का ऐसा पतझड़ आया कि दिल्ली कैपिटल सूखे पत्तों की तरह हवा में समा गई। शेफाली के आउट होने के बाद लगातार जेमिमा और कैप्सी आउट हो गई। चौसठ के स्कोर पर अब तीन विकेट गिर चुके थे। यहां से दिल्ली उभर नहीं पाई और 113 के कुल स्कोर पर ऑल आउट हो गई। टारगेट था 114 का RCB के सामने। RCB की श्रेयांक पाटिल के सामने मानो दिल्ली कैपिटल्स की बल्लेबाज टिक ही नहीं पाई। पाटिल ने चार विकेट झटके, वहीं मैलिंग्स ने तीन और आशा ने दो विकेट अपने नाम दर्ज किए। दिल्ली कैपिटल्स भी आसानी से हार मानने वालों में से नहीं थी। मजबूती चुनौती पेश करती हुई दिल्ली कैपिटल्स के गेंदबाज मैदान में थे। स्मृति और डिवाइन ने मोर्चा संभाला, लेकिन बेहद धीमी शुरुआत रही, जिसका नतीजा हुआ मैच का नतीजा आखिरी ओवर में आया। एक समय लगा दिल्ली कैपिटल्स के गेंदबाज RCB के बल्लेबाजों पर हावी हो रहे हैं। छोटा स्कोर भी बड़ा लगने लगा था, मगर डिवाइन और स्मृति मंधाना ने बत्तीस और इकतीस रन बनाए, जिसके बाद एलिस पेरी और रितंबरा घोष ने RCB को जीत तक पहुंचा दिया। इस तरह से RCB की आठ विकेट से जीत दर्ज हुई। दूसरे ही वीमेन प्रीमियर लीग सीजन में RCB ने ट्रॉफी उठा लिया है, जो कि 16 सीजन में अब तक का आईपीएल में नहीं हो सका है। इस जीत के बाद RCB को चारों ओर से बधाइयां मिल रही हैं। विराट कोहली ने भी RCB विमेंस टीम को जीत की बधाई दी है। विराट कोहली ने विमेंस टीम के कप्तान स्मृति मंधाना को वीडियो कॉल कर बधाई दी। मंधाना ने मैच के बाद बताया कि मुझे बहुत अच्छा लगा विराट कोहली को खुश देखकर। मंधाना ने कहा, वीडियो कॉल के वक्त मैं विराट की बातें ठीक से सुन नहीं सकी। स्टेडियम में बहुत शोर था, लेकिन उनके चेहरे पर खुशी थी। यह देखकर मुझे अच्छा लगा। पिछले सीजन खराब जाने के बाद उन्होंने पूरी टीम से बात कर हमें कॉन्फिडेंस दिया था। बेंगलुरु पहुंचने पर जरूर उनसे बात करूंगी। स्मृति मंधाना ने कहा, इस बार ई साला कप नाम दे कन्नड़ भाषा का वाक्य है, जिसका मतलब होता है इस साल कप हमारा है। वहीं ई साला कप नाम दूं का मतलब इस साल कप हमारा हुआ। इस साल ये लाइन खूब वायरल हो रहा था, जिसे अब स्मृति ने कहा।